नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका रिक्रूटमेंट जॉब इस यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग बताएंगे ज्वाइन Indian Army की तरफ से निकली हुई पोस्ट के बारे में। दोस्तों अगर आप सचमुच गवर्नमेंट जॉब करना चाहते हो और देश सेवा करना चाहते हो, आप आर्मी में नेवी में काम करना चाहते हो, तो आज का वीडियो आपके लिए। दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे पोस्ट निकल के आ चुकी है Indian Army के लिए। तो आप चाहे तो यहाँ पे गवर्नमेंट का जॉब और वो भी आर्मी में अगर जॉब करने का अपना सपना है तो पूरा कर सकते हो। दोस्तों बहुत सारी पोस्ट है, तो कौन कौन सी पोस्ट है, कितनी सारी पोस्ट है, ये सारी चीज़ें हम लोग आज की वीडियो में कवर करेंगे। लास्ट डेट क्या रहेगा, फीस कितनी लगने वाली है, सारी चीज़ें। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिए दोस्तों। चलो देख लेते हैं डायरेक्टली ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे। तो ऑफिशियल नोटिफिकेशन कौन सी है और क्या निकल के आई है, चलो ओपन करके देख लेते हैं। पोस्ट कौन कौन सी है वो भी देख लेते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं आपके सामने Indian Army की ऑफिशियल नोटिफिकेशन ओपन हो चुकी है। आप देखेंगे यहाँ पे देख सकते हैं, मैं थोड़ा इसको बड़ा कर देता हूँ ताकि देखने में और समझाने में भी थोड़ा आसान रहे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं रिक्रूटमेंट ऑफिस हेडक्वार्टर्स बैंगलोर की तरफ से निकली हुई है <clears throat> आर्मी की नोटिफिकेशन है। दोस्तों यहाँ पे रैली है, मतलब डायरेक्टली ओपन रैली पे आपको ज्वाइन होके या यहाँ पे Indian Army में ज्वाइन होना है। तो रैली की जो डेट है आप यहाँ पे देख सकते हैं, पीरियड है सात मई से बारह मई को आपको यहाँ पे रैली रहेगी। रैली का एड्रेस है विश्वरया स्टेडियम कोलार कर्नाटका। कर्नाटका में आपको यहाँ पे रैली होने वाली है सात मई से बारह मई के बीच में। और उसके लिए जो आपको एप्लीकेशन करना है दोस्तों, ऑनलाइन अप्लाई जो करना है उसकी डेट आप यहाँ पे देख सकते हैं तेरह मार्च से चालू हो चुकी है और आपको लास्ट डेट मिलती है छब्बीस अप्रैल। तो आपके पास काफ़ी समय, आज दो अप्रैल है, छब्बीस अप्रैल तक मतलब अभी आपके पास चौबीस दिन बचे हैं, तो आप कभी भी अप्लाई कर सकते हो। तो जल्दी अप्लाई कर लीजिए ताकि आपका नंबर वहाँ पर लग जाए। और दोस्तों यहाँ पे सीधी तरह से लिखा लिखा गया, आप देख सकते हैं, any candidates who fail to submit his application will not be able to participate in the rally. अगर आपने यहाँ पे आ, मतलब ऑनलाइन अप्लाई नहीं किया या आप अप्लाई करने में कुछ फेल हो गए तो आप रैली में डायरेक्टली पार्टिसिपेट नहीं कर सकते। इसलिए आपको सबसे पहले यहाँ पे अप्लाई करना ज़रूरी है, तो आप ज़रूर अप्लाई कर दीजिए सबसे पहले, उसके बाद में आपका रैली में जाना तय होगा। तो दोस्तों चलो देख लेते हैं पोस्ट कौन कौन सी है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं पहली जो पोस्ट है वो है सोल्जर जनरल ड्यूटी, मतलब जो जनरल अपना कांस्टेबल की ड्यूटी होती है वो वाली। और उसके लिए आपकी एज लिमिट है यहाँ पे साढ़े सत्रह से इक्कीस के बीच में होनी चाहिए, मतलब आपकी मिनिमम एज साढ़े सत्रह होनी चाहिए और मैक्सिमम एज इक्कीस के अंदर होनी चाहिए। तो आप ये अप्लाई आप कर सकते हो। इसका मतलब है कि आपका जन्म एक अक्टूबर 2000 से लेके एक अप्रैल 2004 के बीच का होना चाहिए, तो ही आप अप्लाई कर सकते हो। और आपकी हाइट 166 सेंटीमीटर होनी ज़रूरी है। और वेट की बात करें तो वेट हाइट के हिसाब से कितनी होती है वो आपको मैं आगे चल के चार्ट दिखाऊंगा, वहाँ पे आप देख सकते हैं आपकी हाइट कितनी है तो उसके हिसाब से वेट कितना होना चाहिए। और दोस्तों चेस्ट की बात करें तो यहाँ पे आपकी जो चेस्ट है मतलब छाती है वो 77 सेंटीमीटर होनी चाहिए। और उसके बाद में अगर आप एक्सपेंड करोगे मतलब उसको फुलाओगे तो पाँच सेंटीमीटर तक फूलनी चाहिए, तो ही आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों ये बेसिक कैटेगरी है।
और दोस्तों इसके लिए आपको जो क्वालिफिकेशन की बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका मैट्रिक पास होना चाहिए 45% के साथ में, मतलब आपका दसवीं पास होना चाहिए सिर्फ 45% के साथ में, बस इतनी सी यहाँ पे रिक्वायरमेंट है। दोस्तों सेकंड जो पोस्ट है आप देख सकते हैं सोल्जर टेक्निकल के लिए निकल के आ चुका है और उसकी जो एज लिमिट है वो साढ़े सत्रह से लेकर तेईस तक है, मतलब यहाँ पे आपको दो साल एक्स्ट्रा मिलते हैं टेक्निकल के लिए। और उसके लिए जो आपका जन्म है वो एक अक्टूबर 1998 से लेके एक अप्रैल 2004 के बीच का होना चाहिए और आपकी जो हाइट है वो 165 सेंटीमीटर होनी चाहिए। और दोस्तों चेस्ट की बात करें, छाती की बात करें तो आपकी छाती जो है वो 77 सेंटीमीटर होनी चाहिए और एक्सपेंड आपकी 5 सेंटीमीटर होनी चाहिए, मतलब आप उसको 5 सेंटीमीटर तक फुलाना चाहिए तो ही आप अप्लाई कर सकते हो। और दोस्तों इसलिए यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो आपका यहाँ पे बारहवीं साइंस होना चाहिए, साथ ही आपके subject physics, chemistry, maths and English इस ये होनी चाहिए और उसके साथ में आपको 50% मार्क्स मिलने ज़रूरी है, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों अगली जो पोस्ट है वो सोल्जर ट्रेड्समैन की है और उसके लिए आपको दसवीं पास होना जरूरी है। आप देख सकते हैं 10th पास, और वो जो पोस्ट है वो सेप के लिए है एंड वॉशर वॉशरमैन के लिए, सेप एंड वॉशरमैन के तौर पर निकली हुई पोस्ट है। उसके लिए आपकी एज लिमिट यहाँ पे साढ़े सत्रह से तेईस के बीच में होनी चाहिए और आपकी जो हाइट है वो 166 सेंटीमीटर होनी चाहिए और आपकी चेस्ट 77 सेंटीमीटर होनी चाहिए और 5 सेंटीमीटर एक्सपेंड के साथ में। और आपका जो क्वालिफिकेशन है मैंने आपको पहले ही बताया था, दसवीं पास होना ज़रूरी है। और दूसरी जो पोस्ट है दोस्तों सोल्जर ट्रेड्समैन की, वो आठवीं पास के लिए है और इसमें आपका जो जॉब रहेगा वो है mess keeper and house keeper का। तो आप अगर mess keeper and house keeper के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो आप आठवीं पास हो तो भी आप अप्लाई कर सकते हो और आपके एज है साढ़े सत्रह से तेईस के बीच में होनी चाहिए और आपकी हाइट 166 सेंटीमीटर होनी चाहिए और आपकी चेस्ट 77 सेंटीमीटर होनी चाहिए और 5 सेंटीमीटर तक आप एक्सपेंड उसको करना चाहिए, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। आप आठवीं पास होना चाहिए, मतलब आठवीं पास से ऊपर नहीं होंगे तो भी चलेगा, आप आठवीं पास है तो भी आपके यहाँ पे जॉब लग सकती है। दोस्तों आर्मी में बहुत अच्छी चांस यहाँ पे देखने को मिलती है। दोस्तों दूसरी जो पोस्ट है वो है सोल्जर क्लर्क की या स्टोर कीपर के लिए बोलते हैं, या तो फिर टेक्निकल इन्वेंट्री के बारे में यहाँ पे। तो वो पोस्ट जो है उसकी एज लिमिट है साढ़े सत्रह से तेईस और आपका जो जन्म है वो वन अक्टूबर मतलब फर्स्ट अक्टूबर 1998 से लेके फर्स्ट अप्रैल 2004 के बीच का होना चाहिए और आपकी हाइट 162 सेंटीमीटर होनी चाहिए। मतलब दोस्तों यहाँ पे आपकी हाइट कम होगी तो भी चलती है, क्योंकि यहाँ पे 165 या 166 सेंटीमीटर नहीं चाहिए, तो सिर्फ 162 सेंटीमीटर होगी तो भी आप अप्लाई कर सकते हो। और यहाँ पे चेस्ट सेम होनी चाहिए, आपकी चेस्ट 77 सेंटीमीटर होनी जरूरी है, साथ ही साथ आपका पाँच सेंटीमीटर एक्सपेंडिशन होना चाहिए। और दोस्तों आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पे आपका बारहवीं पास होना चाहिए। देख, आप देख सकते हैं ten plus two intermediate exam दिया गया है, मतलब आपका बारहवीं पास होना चाहिए। वो कोई भी कैटेगरी में हो सकती है, आर्ट्स, कॉमर्स या साइंस, किसी में भी आपका बारहवीं पास होना चाहिए विद सिक्सटी परसेंट मार्क्स। अगर आपको सिक्सटी परसेंट मार्क्स है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो ये जॉब के लिए। तो दोस्तों यहाँ पर भी आप अच्छी खासी चांस आपको देखने को मिलती है। और दोस्तों अगली जो पोस्ट है वो है सोल्जर टेक नर्सिंग असिस्टेंट के लिए, मतलब नर्सिंग असिस्टेंट वेटरनरी के लिए है और इसकी एज लिमिट है साढ़े सत्रह से तेईस साल और यहाँ पे आपको जो हाइट है वन 165 सेंटीमीटर होनी चाहिए और आपकी चेस्ट 77 सेंटीमीटर होनी चाहिए, 5 सेंटीमीटर एक्सपेंडेशन के साथ में, मतलब 77 प्लस अगर एक्सपेंड करोगे तो ये 83 आनी चाहिए, 82 सेंटीमीटर तक आनी चाहिए। और दोस्तों इसके लिए जो क्वालिफिकेशन की बात करूँ तो यहाँ पे आपका बारहवीं पास होना चाहिए, लेकिन बारहवीं साइंस में किया होना चाहिए और साइंस में आपका subject physics, chemistry, bio and English, ये चारों सब्जेक्ट होने चाहिए with fifty five marks, fifty five percent marks के साथ में। और इंडिविजुअल देखा जाए तो हर सब्जेक्ट में फोर्टी परसेंट मार्क्स के ऊपर मार्क्स होने चाहिए, तो ही आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। तो दोस्तों ज़्यादा नहीं है, कम मार्क्स है, उतने तो हर एक को होते हैं साधारणतः। तो इतने मार्क्स अगर आपके हैं तो आप यहाँ पे जरूर अप्लाई कर दीजिए। आपके लिए यहाँ पे पोस्ट भी बहुत सारी होगी सोल्जर टेक नर्सिंग असिस्टेंट की। तो दोस्तों यहाँ पे अगर आपका आर्मी में काम करने का सपना है तो पूरा हो सकता है, ज़रूर अप्लाई करना चाहिए दोस्तों, आपके लिए गुड न्यूज़ है। दोस्तों आगे चल के हम लोग बात करेंगे तो कुछ कुछ चीज़ें यहाँ पे देखने को मिलेगी, जैसे कि रिलैक्सेशन इन फिजिकल स्टैंडर्ड। तो फिजिकल स्टैंडर्ड्स में आपको यहाँ पे कुछ रिलैक्सेशन मिलती है, हाइट में दो सेंटीमीटर की मिलती है, लेकिन अगर आप सन ऑफ सर्विसमैन हो, मतलब आपके अगर पिताजी सर्विसमैन है गवर्नमेंट में, मतलब मिलिट्री में या आर्मी में, तो आपको यहाँ पे दो सेंटीमीटर हाइट कम होगी तो भी चलती है, चेस्ट एक सेंटीमीटर कम होगी तो भी चलती है, और वेट है वो दो किलो कम होगा तो भी चलता है। तो यहाँ पे ऐसा कुछ कुछ लॉ मतलब यहाँ पे रिलैक्सेशन है। जैसे कि सेकंड जो है वो भी अडॉप्टेड सन अगर आप हो या son in law of war widow, अगर आप वॉर विडो के सन इन लॉ हो तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पर भी आपको रिलैक्सेशन मिलता है, हाइट में दो सेंटीमीटर का, चेस्ट में एक सेंटीमीटर का और वेट में दो के जी का, तो आप अप्लाई जरूर करना चाहिए। तो दोस्तों इस तरह से आपको यहाँ पे रिलैक्सेशन मिलता है। चलो आगे चल के बात करते हैं, यहाँ पे आपको कुछ फिजिकल फिटनेस की टेस्ट भी देनी पड़ेगी रैली पे, जहाँ पे आप रैली होने वाली है वहाँ पे, तो वहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे आपको पहला जो है 1.6 किलोमीटर का रनिंग करना पड़ेगा, मतलब वन सोलह सौ मीटर का रनिंग है आपको। और उसमें अगर आप ग्रुप ए में आते हो, मतलब आपका जो टाइमिंग है वो पाँच मिनट से लेके तीस सेकंड तक, साढ़े पाँच मिनट तक अगर आप कंप्लीट करते हो तो यहाँ पे आपको सिक्सटी मार्क्स मिलते हैं। और अगर आप पाँच मिनट इकतीस सेकंड से लेके पाँच मिनट पैंतालीस सेकंड तक अगर कंप्लीट करते हो तो यहाँ पे आपको फोर्टी एट मार्क्स मिलते हैं। और दोस्तों दूसरा जो सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा वो है बीम, मतलब पुलअप्स। तो पुलअप्स में आपको अगर आप दस पुलअप्स मारते हो तो यहाँ पे आपको चालीस मार्क्स मिलेंगे। अगर आप नौ पुलअप्स मारते हो तो आपको तैंतीस मार्क्स मिलेंगे, आठ पुलअप्स के लिए सत्ताईस मार्क, और सात पुलअप्स करते हो तो इक्कीस मार्क्स, और छः पुलअप्स करते हो तो सोलह मार्क्स यहाँ पे मिल जाएंगे। तो आपको आप कितने फिजिकल स्टैंडर्ड्स देते हो उसके ऊपर आपके मार्क्स रहेंगे और उसके ऊपर आपका सिलेक्शन होगा। दूसरा दोस्तों यहाँ पे नाइन फीट डिच आपको देनी है और वो जितना ज़रूरी है उतनी कंप्लीट करनी पड़ेगी। दूसरा जिग जैग बैलेंस है वो भी आपको जितना ज़रूरी है उतना कंप्लीट करना पड़ेगा, तो ही आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों तो ये सारे जो रिक्वायरमेंट है वो आपको कंप्लीट करनी ही करनी है। उसके बाद में फिजिकल मेजरमेंट की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं physical measurement will be carried out as per the physical standards listed as para two, मतलब उनके गवर्नमेंट के रूल के हिसाब से जितना फिजिकल स्टैंडर्ड्स होने चाहिए उतने आपके मिलेंगे, तो ही आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, मतलब अब तभी आपको ग्रांटेड पकड़ा जाएगा। दूसरी जो बात है, यहाँ पे मेडिकल टेस्ट भी ली जाएगी रैली के साइड पे, वो भी आपकी चेकअप होगा जो गवर्नमेंट के रूल के हिसाब से, वहाँ पे आपका चेकिंग हुआ मेडिकल का, तो वहाँ पर भी आपको पास होना ज़रूरी है। और दोस्तों उसके बाद में रिटन टेस्ट होगी, कॉमन एंट्रेंस एग्ज़ाम होगी सीई की, और उसमें आपको कंप्यूटर बेस्ड होगी, तो वहाँ पर भी आपको क्या क्या लगने वाला है वो आप चेक कर सकते हैं। इस जो एडवर्टाइज़ की लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, वहाँ पे जाके आप डायरेक्टली चेक कर लीजिए, Website Link करके दे दूँगा, वहाँ पे आप सारी चीज़ें चेक कर सकते हो क्या क्या चीज़ों की आपको ज़रूरत पड़ने वाली है। तो दोस्तों आई होप मुझे लगता है आपको यहाँ पे ज़रूर अप्लाई करना चाहिए। अगर आप देश सेवा करना चाहते हो, आर्मी में जॉब पाना चाहते हो, तो यहाँ पे अच्छी अपॉर्चुनिटी है, आप ज़रूर अप्लाई कर दीजिए। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ में शेयर कीजिए। और दोस्तों अगर आप सचमुच गवर्नमेंट जॉब पाना चाहते हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों। और सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों, इस वीडियो के नीचे आपको रेड कलर का बटन मिलेगा, सब्सक्राइब लिखा हुआ, उसको दबा के सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन होगा उसको दबा के ऑल पे सेट कर लीजिए। दोस्तों दोस्तों मिलते हैं नए वीडियो में नए जॉब के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद।